नमस्कार, मैं हूं सुनील बॉबी और आप इस समय देख रहे हैं Bihar samachar, जहां बातें करते हैं बिहार की, खबरें होती है बिहार की। तमाम छोटी बड़ी खबरों को आपको दिखाने का काम करते हैं, चाहे देश विदेश की खबरें हो, बिहार की खबरें हो, तमाम खबरें Bihar samachar के माध्यम से आपको हम दिखाने की कोशिश करते हैं। हमारे साथ बने रहिए वीडियो के अंत तक। आपको बता दें कि तनख्वाह लौटाने वाले शिक्षक ने लिया यू टर्न, कहा तबादला नहीं होने से थे दुखी। उन्होंने बताया कि हमें तबादला नहीं हो पा रहा था, हम अपनी आपा खो चुके थे, हमें समझ में नहीं आ रहा था, इसलिए कुछ ऐसा काम किया। पत्र भी विभाग के पास में लिखा गया, लेकिन कोई कार्रवाई न होने के कारण हमने ऐसा कदम उठाया। अंत में अब इस तरह की बातें सामने आने के बाद में उन्होंने यू टर्न लिया है और पत्र भी लिखा है। आपको बताते चले कि अगले तीन वर्ष अपने तीन वर्ष की तनख्वाह लौटाने की पेशकश करने वाले नीतीश्वर कॉलेज के assistant professor doctor Lalan Kumar ने अब अपनी भूल स्वीकार कर ली है और अपने सारे बयान वापस भी लिए हैं। कॉलेज के प्राचार्य मोहम्मद प्रोफेसर मनोज कुमार और बिहार विश्वविद्यालय के रजिस्ट्रार प्रोफेसर रामकृष्ण ठाकुर को उन्होंने इस बारे में एक पत्र भी सौंपा है। पत्र में उन्होंने कहा है कि मैंने छह बार अपने तबादले के लिए आवेदन दिया था, पर उस पर कोई सुनवाई नहीं हो पाई, इसलिए काफ़ी दुखी हो गया था। कुछ निर्णय नहीं करने की स्थिति में नहीं था। मैं अपनी भावनाओं को नियंत्रित नहीं रख पाया और अपनी समूचे वेतन की राशि का चेक प्रस्तुत किया। नीतीश्वर कॉलेज के हिंदी विभाग के assistant professor doctor Lalan Kumar ने 5 जुलाई को कुलपति को आवेदन देकर कहा था कि उनके कॉलेज में छात्रों की उपस्थिति लगभग शून्य है, इसलिए वह अपना तीन वर्ष का वेतन तेईस लाख रुपए वापस कर रहे हैं। हालांकि विश्वविद्यालय ने उनका चेक लेने से इनकार कर दिया और उसे वापस कर दिया। फिलहाल डॉक्टर ललन कुमार तबीयत खराब होने के कारण हवाला देकर कॉलेज से दो दिनों से अवकाश पर चले गए हैं। तो इसमें कई तरह की बातें खुलकर सामने आई है, जहां विभाग की लापरवाही तो वहीं शिक्षकों के साथ में क्या कुछ हो रहा है यह भी खुलकर सामने आ रहा है। और इधर हम आपको बता दें कि पंचायत चुनाव हुए साल से ज़्यादा होने वाले हैं, लेकिन अब तक वार्ड सदस्यों को समुचित ट्रेनिंग नहीं मिल पाया है, उन्हें काम नहीं मिल पाया है, जिसके कारण वार्ड सदस्य काफ़ी नाराज़ हैं और आंदोलन के मूड में हैं। उनका कहना है कि वार्ड सदस्यों को केवल दिखावटे का एक चीज़ बना दिया गया है, रबड़ स्टाम्प बना दिया गया है, न तो उनके कोई अन्य पंचायत प्रतिनिधि लगा पाते हैं, न सरकार की ओर से हमें कोई काम मिल रहा है। और तो और अलबत्ता हमें अपने वार्ड के जनता से बहुत कुछ ताने सुनने पड़ रहे हैं। इसको सरकार को समझना चाहिए, और नहीं तो बिहार में एक बड़ा आंदोलन खड़ा होगा जो रोक पाना मुश्किल होगा, जिसकी जिम्मेवार खुद सरकार होगी, क्योंकि उस समय बहुत बड़ा ख्वाब दिखाया गया कि वार्ड के विकास वार्ड सदस्य ही करा सकते हैं, पंचायत का विकास पंचायत के ही लोग करा सकते हैं। वहीं दूसरी ओर सरपंच साहब भी अब नाराज चलने लगे हैं, जहां उन्हें दिखाया गया था कि न्याय के साथ विकास कार्य करने का भी उन्हें भार दिया जाएगा, मौका दिया जाएगा, अधिकार दिया जाएगा, लेकिन उनके साथ भी अब तक कुछ नहीं हो पाया है, जिससे सरपंच और पंच भी नाराज है। इधर बिहार सरकार का मानना है कि जब तक पूरे बिहार के वार्ड में वार्ड क्रियान्वयन प्रबंधन समिति का गठन नहीं हो पाता है तब तक फंड कहां किसके पास भेजा जाए। जैसे ही पूरे गठन हो जाता है निश्चित तौर पर हर वार्ड में विकास के लिए राशि दी जाएगी। साथ ही योजना पार्ट टू में कई काम वार्ड के जिम्मे दिया जाएगा। नली गली पक्कीकरण और नल जल योजना तो एकदम साफ दिखाई दे रहा है, उन्हें यह काम जरूर मिलेगा। तो धैर्य रखने की ज़रूरत है और सरकार पर विश्वास रखने की ज़रूरत है और सरकार को भी चाहिए कि अपने पंचायत प्रतिनिधियों को उत्साहित करते रहें। इधर हम आपको बता दें कि भारत मित्र शिंजो आबे की हत्या दर्दनाक। जापान में चुनावी सभा के दौरान पीछे से आए हमलावर ने मारी दो गोलियां। देश में आज राष्ट्रीय शोक का ऐलान भी है। भारत जापान दोस्ती की एक मजबूती डोर टूटी है। नौसेना में रह चुका था हमलावर। आपको बताते चले कि भारत मित्र और जापान के पूर्व प्रधानमंत्री शिंजो आबे की, की शुक्रवार को गोली मारकर हत्या कर दी गई। घटना के वक्त आबे ना, नारा शहर में चुनावी सभा को संबोधित कर रहे थे। पीछे से आए हमलावर ने उन्हें दो गोलियां मारी और आबे गिर पड़े। उन्हें तुरंत अस्पताल ले जाया गया, जहां बचाया नहीं जा सका। सुरक्षाकर्मी ने आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है, उससे पूछताछ जारी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी घटना की घटना को पीड़ादायक बताते हुए राजकीय शोक की घोषणा भी की है। इधर आपको बताते चले कि मोदी ने क्या कहा है। उन्होंने कहा है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शिंजो आबे की निधन पर गहरी पीड़ा व्यक्त की है। उन्होंने ट्वीट किया और अपने सबसे प्यारे दोस्त में से एक शिंजो आबे की दुखद निधन से स्तंभ और दुखी हैं। वह एक महान वैश्विक राजनेता, एक शानदार नेता और एक उल्लेखनीय प्रशासक थे। उन्होंने जापान और दुनिया को एक बेहतर जगह बनाने के लिए अपना जीवन समर्पित कर दिया। अर्थव्यवस्था और वैश्विक मामलों पर उनकी समझ ने मुझ पर गहरी छाप छोड़ी है। इधर हेमंत के करीबी पर ईडी के छापे और बिना कारण शिक्षकों का वेतन अब नहीं रुकेगा। राज्य के स्कूलों में कार्यरत शिक्षकों का बिना किसी ठोस कारण के वेतन नहीं वेतन भुगतान नहीं रुकेगा। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव दीपक कुमार सिंह ने उमेश सुमन बनाम राज्य सरकार मामले में 22 जून को हाईकोर्ट द्वारा पारित न्यायादेश के आलोक में सभी डीईओ को यह निर्देश जारी किया है। उन्होंने कहा है कि जिस कर्मी ने आप काम कर रहे हैं वो वह उनका वेतन भुगतान आवंटन के अभाव के अलावा किसी भी परिस्थिति में नहीं रोका जा सकता है।
एलएसी के करीबी पहुंचा चीनी विमान, सीमा पर सैन्य राज्यों सामान जुटा रहे हैं चीनी, भारतीय सेना भी जवाबी कार्रवाई के लिए बिल्कुल है तैयार। आपको बताते चले कि कम वर्षा से पैदा हालात में किसानों को हर संभव सहायता, यानी कि कम वर्षा से पैदा हालात में किसानों को हर संभव सहायता प्रदान करने का ऐलान बिहार के मुख्यमंत्री Nitish kumar ने किया है। सीएम ने की समीक्षा बैठक, दिए कई निर्देश। राज्य में अब तक 15 से 20 प्रतिशत ही रोपनी हुई है, खेतों में दरार पड़ा है। आपको बता दें कि 15 से 20 प्रतिशत रोपनी हुई है अब तक राज्य में। 30 जिलों में सामान्य से 20 प्रतिशत से भी कम बारिश हुई है। और मुख्यमंत्री Nitish kumar ने पदाधिकारियों को निर्देश दिया है कि कम वर्ष बारिश होने के कारण संभावित परिस्थितियों को ध्यान में रखते हुए प्रभावित किसानों को समस्याओं से निपटने के लिए पूरी तैयारी रखें ताकि किसानों को किसी प्रकार की असुविधा नहीं हो। साथ ही किसानों के बीच वैकल्पिक फसल के लिए प्रचार प्रसार करें, वैकल्पिक फसल के लिए बीज की पर्याप्त उपलब्धता रखें। बिहार में सोना, निकल निकल और पोटास और क्रोमियम का होगा अब खनन। पिछले दिनों केंद्र ने सौंपे थे बिहार को क्रोमियम पोटेशियम के चार खनिज ब्लॉक। खान एवं भूतत्व मंत्री ने कहा टेंडर की प्रक्रिया शुरू है। आपको बताते चले कि मोदी पसमांदा मुस्लिमों के हितों में हितों की कर रहे हैं रक्षा और राज्यपाल ने जताया शिंजो आबे के निधन पर शोक। सहरसा में हम सफर एक चलने की उम्मीद और मगध महिला कॉलेज में शपथ ग्रहण आज हुआ। अंचलाधिकारी का तबादला रद्द कर दिया गया है। आपको बता दें राज्य सरकार ने बिहार राजस्व सेवा अंचल अधिकारी सीओ एवं समकक्ष पद प्रभारी सीओ, सहायक बंदोबस्त पदाधिकारी, प्रभारी सहायक बंदोबस्त पदाधिकारी, चकबंदी पदाधिकारी, प्रभारी चकबंदी पदाधिकारी के पदाधिकारियों का तबादला आदेश रद्द कर दिया गया है। 30 जून को राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग ने ऐसे एक सौ उनचास पदाधिकारियों का तबादला किया था। इन सभी तबादलों को तत्काल प्रभाव से निरस्त करने का आदेश शुक्रवार को विभाग के स्तर से जारी कर दिया गया है। और इधर नीतीश की कृपा से आरसीपी को पद प्रतिष्ठा मिली, चौधरी का कहना है, यानी कि भवन निर्माण मंत्री अशोक चौधरी ने कहा है कि मुख्यमंत्री Nitish kumar की कृपा से पूर्व केंद्रीय मंत्री मंत्री आरसीपीसी को पार्टी में पद और प्रतिष्ठा मिली। आरसीपीसी पर निशाना साधते हुए उन्होंने कहा कि उनके कार्यक्रम में पाँच हजार की भीड़ नहीं जुट सकती है। कहा Nitish kumar को छोड़कर कोई ऐसा नेता पार्टी में नहीं है। ऐसे में कोई आदमी यह कहे कि हमने सब अपने परिश्रम से पाया है, इसमें किसी का कोई योगदान नहीं है, यह हास्यास्पद बात है।
और बिहार माहवारी स्वच्छता पर रोड मैप बनाने वाला पहला राज्य बना। विशेष बातें हैं, स्कूल से लेकर खेत खलियान तक चलेगा जागरूकता अभियान। लड़कियां, लड़कियों और महिलाओं में भ्रांतियां और झिझक दूर करने पर अब होगा काम। दो साल से सैनिटरी पैड का इस्तेमाल अंठावन से पचहत्तर प्रतिशत तक बढ़ बढ़ाने का है लक्ष्य। ग्यारह विभाग मिलकर हम माहवारी स्वच्छता पर करेंगे अब कार्य। टास्क फोर्स का गठन और स्वच्छता का ख्याल रखने पर होती है कई बीमारियां दूर। और इन विभागों में सहभागिता भी ली गई है, जैसे समाज कल्याण विभाग, शिक्षा विभाग, स्वास्थ्य विभाग, पंचायती राज विभाग, तमाम विभागों से बिहार महामारी स्वच्छता पर रोड मैप बनाने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है। लड़कियों और महिलाओं के लिए महामारी स्वच्छता पर रोड मैप तैयार किया गया है। बिहार देश का पहला राज्य है जहां दो साल में लड़कियों को माहवारी में स्वच्छ स्वच्छता अपनाने के साथ संक्रमण और सोच में परिवर्तन लाने के लिए कार्य योजना तैयार की है। इधर हम आपको बता दें कि लालू की सेहत में सुधार, सोनिया, राहुल और अखिलेश ने जाना हाल और चाल। लालू प्रसाद यादव की तबीयत पहले से काफ़ी बेहतर बताया जा रहा है। बीते दिन सुबह में कुर्सी पर भी बैठे परिजनों से बातें की, वे खुद सहारा लेकर उठ पा रहे हैं। लालू दिल्ली एम्स में भर्ती हैं, जहां उनका इलाज चल रहा है। डॉक्टरों का कहना है कि कुछ दिन में वह खुद से चलने और में समर्थ हो जाएंगे। इधर शिंजो आबे भारत के सच्चे दोस्त थे, Nitish kumar का कहना है। जापान के पूर्व प्रधानमंत्री की हत्या बेहद दुर्भाग्यपूर्ण। जापान यात्रा के दौरान शिंजो आबे से हुई थी मुलाकात। इकतीस को पटना में जेपी नड्डा बैठक को करेंगे संबोधित। इकतीस जुलाई को भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा बिहार दौरे पर आएंगे। एक दिवसीय दौरे में वे बिहार भाजपा की संगठनिक गतिविधियों की समीक्षा भी करेंगे। और बारहवीं का रिजल्ट जारी न होने से जेईई में शामिल होने वाले छात्र परेशान हो रहे हैं। जेईई मेंस की आंसर की हो चुकी है जारी। ए आपको बता दें, एक से दो दिनों में जारी होना है रिजल्ट। सीबीएसई टेली काउंसलिंग दस दिनों में पंद्रह हज़ार छः सौ पैंतालीस छात्रों ने रिजल्ट की जानकारी। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सीबीएसई में दसवीं और बारहवीं का रिजल्ट छात्रों को बेसब्री से इंतजार है। बारहवीं का परिणाम आने से जेईई मेंस देने वाले विद्यार्थी परेशान हो रहे हैं। आपको इधर बताते चले कुछ और खबरें जो हम तमाम लोगों को जानना जरूरी है। संकट की बात करते हैं तो बिहार को डेढ़ हज़ार मेगावाट कम बिजली आपूर्ति, शहरों में चार से पाँच तो गांवों में आठ से दस घंटे हो रही है बिजली की कटौती। एनटीपीसी की छह इकाइयां बंद, एक हज़ार एक सौ छियानवे मेगावाट कम बिजली की केंद्रीय कोटा से मिली और दो सौ अंठानवे मेगावाट कम बिजली निजी कंपनियों को भी मिली है। दो दर्जन से अधिक ग्रिड लोड शेडिंग पर है। और इधर बता दें कि जुबैर को जमानत पर हिरासत में रहेंगे। जुबैर को जमानत पर रहेंगे हिरासत में। आईटीआई पास छात्रों को अग्निवीर बनने का मौका, 30 से 40 अंक बोनस मिलेगा। सेना की बहाली में एक व दो वर्षीय पाठ्यक्रम के आधार पर बोनस मिलने वाला है। केंद्र सरकार की अग्निपथ योजना के तहत औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान उत्तीर्ण छात्र भी अग्निवीर बन सकेंगे। आईटीआई पास आवेदकों को अग्निवीर में विशेष प्राथमिकता मिलेगी। सरकार ने एक और दो वर्षीय आईटीआई पाठ्यक्रम के अनुसार छात्रों को अलग अलग बोनस अंक देने का निर्णय लिया है। बोनस अंक के साथ आईटीआई उत्तीर्ण छात्र सेना के तकनीकी प्रभाग में बहाल हो सकेंगे। और इधर खिलाड़ियों को एक ही पोर्टल पर कई सुविधाएं मिल पाएगी। खिलाड़ियों कोच को अपने पुरस्कार और बकाया राशि लेने के लिए राष्ट्रीय महासंघों और दफ्तरों को चक्कर नहीं लगाने पड़ेंगे। एक पोर्टल पर उन्हें यह सारी सुविधा मिलेगी। इधर महिलाओं के बैंक खाते सबसे अधिक निष्क्रिय। ग्लोबल फिनडेक्स डाटाबेस 2021 की रिपोर्ट में यह हुआ है खुलासा। विकासशील देशों में भारत है अव्वल। और कुछ देश विदेश की खबरें जो हम लोगों को जानना बताना जरूरी है, हम आपको बताते चले कि जीवाश्म ईंधन पर निर्भर देशों को हो सकता है अरबों का नुकसान। और भारतीयों ने भारतीयों से करीब आठ वर्ष ज़्यादा जीते हैं चीन के लोग, यह एक सामने बात आई है खुलकर। और इधर आपको बता दें कि अमरनाथ सैलाब के रास्ते में आए 30 से 40 टेंट और लंगर बह गए। इधर नाले में बही कार, नौ की मत मौत, उत्तराखंड की बात। और मुंबई के पूर्व पुलिस आयुक्त पर केस। रूस से आपसी हितों को लेकर भारत में द्विपक्षीय वार्ता। और शिंजो आबे की हत्या से दुनिया स्तंभ है। विश्व के तमाम नेताओं ने दुख जताते हुए हमले की कड़ी निंदा और इसको आतंकी कृत्य करार दिया है। कयोटा से काशी का रिश्ता जोड़ा। और भारत ने इन राजनेताओं की हत्या के बारे में भी बातें की है। राजनीतिक व्यक्तिगत जीवन की बातें भी सामने आई है। और इधर हम आपको बता दें कि रोहित की निगाह पर लगातार चौथी सीरीज की जीत, कोहली पर अच्छे प्रदर्शन का बढ़ा दबाव और लगातार दूसरे साल मिलेगी नई मालिका विडंबना है। और निखत जरीन को मुक्केबाजी में चार स्वर्ण मिलेंगे और सिंधु तीन साल से ताई को नहीं हरा पाई। और भारतीय टीम ने पंद्रह पेनाल्टी कॉर्नर में से एक को बदला गोल और नंगे पांव दौड़ खुशबीर ने बनाए कई नए रिकॉर्ड। तो यह थी कुछ खास हेडलाइंस जो बताना जरूरी था। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।